हुआ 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 है आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक के बारे में जिसका नाम आपने थमलेल के उपर पड़ भी लिया है तो टॉपिक हमारा यह रिष्टा क्या कहलाता है तो यह कन्फूजन हमेशा होता है है आप एक्षली एक सीरेल आता था इवन आता है युझे बहुत बुरा लगता है कि इस बीड मोर देन 15 15-16 अभी वी सेयल चल रहा है जिसका नाम में यह रिष्टा क्या कहलाता है I think they are also confused कि ये रिष्टा क्या कहलाता है इसलिए वो इस सीरियल को अभी भी continue कर रहे है या जो भी होगा सो वो सीरियल की बात हम यहाँ पर नहीं कर रहे हैं मैं बात कर रहा हूँ असल जिन्दगी में जब हमारे साथ ऐसा होता है जब हम खुद कंफ्यूज हो जाते है कि ये रिष्टा क्या कहलाता है तब उस ताइम पर क्या करना चाहिए ऐसा होता है न काफी बार कि आप किसी के साथ फ्रेंड्शिप में हो आप किसी के साथ रिलेशन्शिप में हो या आप किसी के साथ वी आर हीर, हम दोनों है सात में, बट मुझे नहीं समझ में आ रहा है, ये रिष्टा क्या कहलाता है, क्या ये सच में दोस्ती है, क्या ये सच में प्यार है, ये सच में रिलेशन्शिप है, क्या तुम मुझे सच में पसंद हो, ये क्या है ये, what is this, कब तक confused रहोगे, आप पर क्यो हूँ, मेरी existence क्या है, इस रिलेशन्शिप में, इस friendship में, या so called किसी भी ship में, मैं क्यो हूँ, मेरी value क्या है, मेरी worth क्या है, मेरी जरूरत क्या है, confused हो जाते हो ना आप लोग, मैं बस हो गया गया, now this is it, that is enough is enough, है ना, बस, इस से जादा मेरे को बयार नहीं करन अब इस से जादा मैं बयार नहीं कर सकता, नहीं कर सकती, तो उस time पर जाके बोलो अगले को, सबसे पहले तो मैं आपको कुछी tip देना चाहूँगा, यहां तक पहुचने के लिए, क्या करो, अगर ऐसा है आपकी life में, कि आप अगले के साथ किसी भी so called ship में हो, सारे ship आप स अगर आपके हिसाब से, यहने आपके हिसाब से मतलब सही, रिजल्ट नहीं आता है, जब आपको सही रिजल्ट नहीं आ रहा है, उस time पर चीजो को छोड़ दो, because कोई भी relationship ले लो for that matter, it is like a water, पानी की तरह हता है, जितना भी उसको पकड़ने की कोशिश करो गे न वो जाएगा, don't try to, you know, capture any kind of relationship, or don't try to make it bounded towards anything, किसी भी relationship को, आप बांध की रखने की कोशिश मत करो, कि ने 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 यार, तुम सिर्फ मेरे हो, तुम सिर्फ मेरे हो, तुम सिर्फ मेरे हो, गेरा वगेरा वगेरा, ये ट्राय मत करो, it will lead to unending conflicts, तो उसकी वज़े से conflict होने ही होने, अगर आप किसी भी relationship को पकड़ने की कुशिश करोगी तो, तो वो मत करो, वो नहीं करने हमें, you should give your best, पहले अपना best दो, 100% दो, चितना दे सकते हो दो, अगला ये समझ जाए, कि यार, उसने अपने एंट से पूरा कर दिया, उसने अपने एंट से 100% दे दिया, इसके बाद अगर वो person वापस आके तुम्हें कुछ कहता है, तो उस time पे उसको पूछो, ये रिष्टा क्या कहलाता है, तब वो आपको बताएगा, ये रिष्टा क्या कहलाता है, ओकी, फिर भी नहीं बताता है, तो उसको बोलो, कि this is it, अब पानी सर के उपर चला गया, अब मेरे को न refuse, और फिर आप जाके बोलो, it is not going to work out, ऐसा होने नहीं वाला, ये चीज़े work नहीं करे, you should give a certain time, और उसमें आप अपने आप में काफी change लेकर क्या है, आपने बहुत कुछ सीखा, आप गलत थे काफी जगा पे, वहाँ पे आपने सुधारा, अपने आपको ब्रो किया, जो आपने ओवरकम किया, जो भी आपकी गलतिया थी, उन्हों आपने accept किया, आपने उन्हें उन्हें से सीखा, उन्हें दोहराया नहीं, जब ये सब आप कर लोगे, तब जा करके आप कहा सकते हूँ, मेरे अंदर भी तो काफी loopholes थे, काफी कमिया थी, जिनको ओवरकम करके मै मैं यहां तक आया हूँ, and it's been so long now, अब बहुत time हो चुका है, अब still मुझे नहीं समझा रहे, तो मुझे बताओ, ये रिष्टा क्या कहलाता है, फिर अगर अगला आपको बताता है, ये रिष्टा क्या कहलाता है, so well and good, नहीं बताता है, so वो time पे जाकर उसको छोड़ दो, किसी के भी पीछे, अपना कटवाने की जरूरत नहीं है, तो अब तक आपने जितना किया है, वो बहुत जादा है, अगर आपने एक certain time लगाया है, तो अगर अपने अंदर काफी changes करे हैं, तो बहुत जादा है, इससे आगे कुछ करने की जरूरत नहीं है, अगर वो समझता है, समझती है, और आपको answer मिलता है कि ये रिष्टा क्या कहलाता है, तो आपको खुश होने की जरूरत नहीं है, तो आपको खुश होने की जरूरत नहीं है, या फिर अगर वो जो answer आता है, वो आपके favor में नहीं है, तब भी आपको दुख्य होने की जरूरत नहीं है, तो आप तो अलड़ी सारी जीदों को वरकम कर चुके हो और आप अभी उस लेवल पर आ चुके हो जहापन आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे क्या मिल रहा है या मेरे से क्या जा रहा है कि इसे कोई फरक नहीं बड़ता तो आप जिस भी शिप में हो राइट नाओ आपको एक सब्सक्राइब लेना है तभी तो कन्फूज होगे ना पर सुए दो चार दिन की बाते तब आप कैसे कन्फूज होगे तब तो नया नया एक दम बट वैन यू टुक लॉंग टाइम इन डाट पर्डिकूलर शिप रोग कोई भी शिपो और वहां पे जाके आपको फील हो रहा है कि या यह यह तो बहुत पाइम हो गया आपको जब आपकी जगन नहीं मिल रही आपको नजर आ रहे यार मैं तो कहीं हुई नहीं तब जाके पूछो कि यह रिष्टा क्या कहलाता है के और तब अगला आपको अनसर देगा के जरूर देगा देना ही पड़ेगा और अगर नहीं देता है तो शिप से बाहर निकल जारो यह जरूरी आपके लिए आपके और आपकी एल्थ लिए बहृत जरूरी है और विश ठीझ से भी अप विष्टा क्या कहलाता है वह आपको आंसर देगा और वह आपके यूना फेवर में होगा ऐसा मैं विष्ट कर रहा हूँ और अगर नहीं होता है तो ऐसे परसन के पीछे उस शिप में रहने का फाइदा है आपने अपना बहुत टाइम लगा चुकियो उससे काफी चीज आप स सब्सक्राइब कर सकता हूँ तो बस आपने बहुत कुछ सीख लिया है इस पूरे चार-पान साब के पी एजडी में आपने बहुत कुछ सीख लिया है आपको और जादा वहाँ पर एफट्स डालने की जरूत में यह वेन इट बिकम्स लांग ताइम तो यह रिष्टा क्या और कहलाता है कि यह कहलाता है यह वो कहलाता है यह कुछ नहीं है तो लेट गो करो चीजों को लिकोज जस्किबेंग आपने अगर किसी के पीछे एक बश्यून टाइम लगाया इए इपमीज अब इच्छे इंसान हो तबी तो लगाया ना आपने अपने अंदर की कमियों को भी ओवरकम किया you have learned a lot in this particular ship जो भी आपकी रहेगी उसमें आपने बहुत कुछ सीखा तो बहुत अच्छी बात है आप एक नेक्स लेवल पर चले गए हो यहां से अपने शुरू किया तो वहां से आप यहां पर आ चुके हो यहां पर आने की बात अगर आपको शिप को आना पड़ता है खाली हाथ कोई फरक ने बढ़ता है बहुत अच्छी बात है विकुद आप लिए टॉप टू बटम बदल चुके हो भले वो परसन बदला हो यह ना हो उससे फरक ने बढ़ता है आप तो बदल चुके हो ना यह जरूरी है and I believe कि जब आपने इतना टाइम लगा है तो अगरा इतना भी बुरा नहीं होगा यारad कि आपको मिरए बहार में कोगई ने मेरे को इतना दब्ला उसकते मैं इतना बुद आंसर और इन cons claiming reality जा कितना ताइम फिट में रहना है आपको बस होगै बहुत होगै आव गो अंडाट किस रहुत हिए रिष्टा क्या गाला है यह यह रिगूता हैła रिष्टा क्या कहलाता है अपल्ष सिख से यह सिख दिए आप वह था है जा फिर उसके बारे में बुरा नहीं बोलना है कि यार मैंने इसके बिच्छी तरह टाइम लगारी और इसने को मेरे साथ क्या किया यह गलत हो जाएगा फिर आपने जो इतनी मेहनत करी इतने सालों की और आप जो एक अच्छे इंसान बने हो इवेंचिली जाके end of the day ultimately जाकर क्या आप रॉंग प्रूफ होगे ना तो मत करो बले को आपके साथ अच्छा हो या बुरा हो इक ड़सन मैटर आपको सबके साथ अच्छा रहे ना है तारीज दे इंपोरेंट पीजिए आपको समझ में है अगर इस टॉपिक की तुर आपने अच्छा कमेंट सेक्षिन के अंदर बताओ और वस्क्राइब को देखने के लिए बहुत बहुत धनिवाद इस वीडियो को लाइक करो शेयर करो कमेंट करो जैनल को सब्सक्राइब करो एंड स्टेए यून